नमस्कार आप सब लोग कैसे आसा करते हैं अच्छे जुछना है कि चलने आप सब का स्वागत है फ्रेंच तो आज हमने बनाया मौंफली प्राई खाने में बहुती स्वादेश टाओ मसाला मौंफली फ्राई बनाये हैं तो आईए फूल रेसिपी को देखते कैसे बनाये हैं बहुती जट पटाओ जल्दी बनने वाली है रेसिपी को सुरू करते हैं यहां पर हम 200 ग्रम मौंफली ले लिए हैं देख सकते हैं कच्छा वाला मौंफली इसमें जो है थोड़ा साम करी पत्ता देंगे तो यह करी पत्ता को जो है थोड़ा सूख गिया है तो इसको कि साथ में यहां पर हम देंगे दो चमध हम ले लिए हैदा औंध चमष ले लिए है जोटा चमष का दा चमष लिए यहां पर हम चूर पाउडर सुआद jeera पाउड़ाबार दन्ये पाउड़ा कालि मिर पाउड़ा और हल्दी पाऊड़र अब हसा को आ साथ में दे देंगे थोड़ी सी रिफाइंड ओयल पहले जहां हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसके बाद थोड़ा सा पानी देंगे अच्छे से मिक्स कर दिये अब थोड़ा थोड़ा पानी देते जाएंगे एक सापने पानी ना दे थोड़ा थोड़ा पानी दे बस थोड़ा सा यह कोट हो जाएं तो फ्रेंच अच्छे से मिक्स कर दिये हैं देख सकते हैं सुखा सुखा है आप जो है और को गरम कर लेते हैं फ्राइ करेंगे तो फ्रेंच यहां पर रिफाइंड वाइल जो है घरम कर ली है अब हम इसमें ममफली है जो रखे है देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा देते जाएंगे तोड़ तोड़के देते जाएंगे तो फिरन सभी को दे दिये हैं अब जो है हम अच्छे से फ्राइ करेंगे तो अभी बिल्कुल चलाना नहीं है थोड़ी देर बाद हैं हम चलाएंगे तो फ्लेम को जो है मेडियाम पर रखे हैं तो दो मिनिटी हुए फ्राइ होने के बाद फिर हम चला देंगे तो लगभग दो मिनिट हो चुके हैं अब थोड़ा थोड़ा हम चला देंगे देखिए अपने आप जो है बिल्कुल छूट गया है तो अब जो है हम लगातार चलाएंगे और अच्छे से मुमपली को फ्राइ करेंगे तो कमेंट्स जरूर बताएं कैसे लग रही है मेरे रेसिपी आप सब को अच्छे लगए तो लाइक शेर करें और मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर लें बहुत ही जट पाट आप बनने वाली रेसिपी बना रही हूं कभी भी मन करें तुरांद घर पर ही बना ले अपना तो यूँ चलाते हुए फ्रेंट्स अच्छे से फ्राइब कर लेते हैं करीब छे मिनिट जो है हम फ्राइब किये हैं हम निकाल लेंगे तो फ्रेंट्स रेडी है इसको और स्वाधिस्ट बनाने के लिए यहां पर हम जो है थोड़ा मेगी मसाला दे रही हूं चाहे तो यहां पर छेदा नमक या चाट मसाला भी या भी उस कर सकते हैं तो हम मेगी मसाला यूज किये हैं तो फ्रेंट्स कैसे लगे मेरे रेसिपी ज़रूर बताएं सबलक स्वास्त रहे बाए